दुनिया भर में लगबख सत्तर लाख लोग हर साल दिल के दौरे से मरते हैं और हिर्दे रोग जो दिल के दौरे और स्ट्रोक जैसी अन्य समस्याओं का कारण बनता है दुनिया का पर मुख हत्यारा है तो दिल का दौरा आखिर पढ़ता क्यों है? सभी मास पेश्यों की तरह दिल को भी आॉकसिजन की आवाशकता होती है और दिल का दौरा पढ़ने के दौरान उसे आॉकसिजन प्रयाप्त मातरा में नहीं मिल पाती है वसय युक्त जमा या प्लैक हमारी कुरोनरी धमनियों की दिवारों पर विक्सित हो जाते हैं ये वो वही काये हैं जो हिर्दे को आक्सिजन युक्त रक्त की आपूर्ती करती हैं अमारी उम्र के साथ साथ ये प्लैक भी बढ़ते जाते हैं और कभी कभी वे चंकी कठोर या सुजन में बदल जाते हैं और फिर ये प्लैक रुकावटों में बदल सकते हैं। इन प्लैकों में से कोई एक तूट जाता है या उसमें दरार आ जाती है तो मिंटों में ही उसके चारो और एक रक्त का धक्का बन जाएगा और आंशिक रूप से बंद धमनी पूरी तरह से अवरुद्ध हो सकती है। इर्दे की मास पेशियों में रक्त का प्रभाव बंद हो जाता है और आक्सिजन की कमी वाली कोशिकाएं कई मिंटों के भितर मरने लगती हैं। ये एक मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन या दिल का दौरा है। सही समय पर इलाज ना मिलने के कारण चीजें तेजी से बिगड सकती हैं। वो सकता है कि गायल मास पेशी रक्त को पंप करने में सक्चम नहीं हो पाए और उसकी ले बिगड जाए। सबसे खराफ स्तिती में दिल का दौरा अचानक मौत का कारण भी बन सकता है। आप कैसे जान सकते हैं कि किसी को दिल का दौरा पढ़ रहा है। सबसे आम लक्षन सीने में दर्ध है जो आक्सीजन से वंची तिर्दे की मास पेशियों के कारण होता है। रोगी से कुचलने वाला या अत्यांत तंग और द्रिड दर्ध के रूप में वरणीत करता है। ये बाए हाथ, जबडे, पीट या पेट में वीकिरन कर सकता है। लेकिन ये हमेशा उतना अचानक और नाटकी नहीं होता जैसे फिल्मों में दिखाया जाता है। कुछ लोगों को मतलिया सांस की तकलिव का अनुभव होता है। मैलाओं और वज़ूर्गों में लक्षन कम परमुख हो सकते हैं। उनके लिए कमजोरी और ठकान मुख के संकेत हो सकता है। और अच्चेहरी की बात है कि कई लोगों में विशेश रूप से जिनने डाइबिटीज है दर्द को ले जाने वाली नस्प प्रभावित होने के कारण दिल का दौरा शांत भी हो सकता है। अगर आपको लगता है कि किसी को दिल का दौरा पढ़ रहा है तो ये सबसे महतुपूर्ण है कि आप तुरंत प्रतिक्रिया दें। यदि आपके पास आपात कलिन चिकिस्टा से वाव तक पहुंच है तो उन्हें कॉल करें। वो अस्पताल पहुंचने का सबसे तेज तरीका है। एस्प्रीन जो रक्ट को पतला करता है और नाइट्रो ग्लिस्रिन जो धमनी को खोलता है। इन्हें लेने से दिल के दोरे को बत्तर होने से बचाने में मदद मिल सकती है। आपात कलिन काक्ष में डॉक्टर दिल के दोरे का निदान कर सकते हैं। जो धमनी को खुला रखता है अधिक व्यापक रुकावटों को कुरो नरी धमनी बाइपास सर्जरी की आफशक्ता हो सकती है। ये है कि आप अपनी जीवन शैली बदल सकते हैं। जैसे मेवे सभी फाइदे मन्द हैं। अच्छा आहार और व्यायाम योजना आपके वजन को एक स्वस्ते सीमा में रख सकता है जो आपके दिल के दोरे के जोखिम को भी कम करता है। और निश्चीत रूप से दोवाएं भी दिल के दोरे को रोकने में मदद कर सकती हैं। डॉक्टर अक्सर एस्प्रीन की कम खुराक लेने को कहते हैं। उधारन के लिए खास करकी उन रोगियों को जिने पहले से ही दिल का दोरा पढ़ चुका है या जो उच्छ जोखिम में हैं। और दोवाएं जो उच्छ रक्चाप, कॉलेस्टरोल और डाइबिटिस जैसे जोखिम कारकों को प्रबंधित करने में मदद करती हैं। वो दिल के दोरे की संभावना को भी कम करती है। दिल का दोरा आम हो सकता है लेकिन वो अनिवारे नहीं होना चाहिए। स्वास्ते आहार, तंबाको के उप्योग से परेज करना, चुस्त रहना और भरपूर नींद और धेर सारी हंसी का आनंद लेना। ये सुनिश्चित करने में बहुत मदद करता है कि आपके शरीर की सबसे महत्वपूर्ण मास पेशी धड़कती रहे। हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके नई चीजे जानना जारी रखें जहां आप स्वस्त आदतों से लेकर अपनी ध्यान से सूचने की शक्तिकों सुधारने के तरीकों और सारी दुनिया के रहस्मे मित्कों तक हर चीज पर एनिमेशन पा सकते हैं, हमसे जुड़े रहें और जिग्यासू बने रहें